हाई दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एपल के फॉन में कुछ hidden tricks and tips की जो हो सकता है आपको अभी तक पता ही ना हो कि आपके फॉन में ऐसा कुछ भी हो सकता है तो काफी सारी ऐसी ट्रिक्स हैं जो कि मैं अलग-अलग पार्ट में बनाऊँगा इस पार्ट में मैं करीब आपको साथ से 8 ट्रिक्स बताने जा रहा हूं तो आप पूरी वीडियो एंड तक देखना और बताना कौन सी जो आपको ट्रिक्स है वो सबसे ज़्यदा इंटरस्टिंग लगी तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो विडाउट एनी डिले तो बात कर लेते हैं पहली ट्रिक्स की पहली ट्रिक्स जो है आपके एपल के फोन में सर्च बार से रिलेटेड है सर्च बार से जुड़ी है उससे आप क्या कुछ कर सकते हो तो चलिए देखते हैं कि आप अपने सर्च बार में क्या कुछ कर सकते हैं तो चलते हैं सर्च बार में जो कि आपको यहां पर दिख जाएगा जैसा कि मैंने यहां पर टाइप करा हुआ है कोवीट तो यह कोवीट से रिलेटिड जितने भी सारे सारे हैं आपको बिना ब्राउजर खोले ही दिखा देगा जैसे कि आप देख पा रहे हैं सफारी में और यहां पर website इससे related जितनी भी हैं जो की famous websites हैं यह सारी के सारी आपको दिखा देगा और भी आपके अगर कोवीट से related कुछ messages में हैं वो भी दिखाएगा अगर आपकी mail box में हैं वो भी दिखाएगा सेम जैसे कि अभी 13.5 अपडेट आया था तो आपकी settings में भी कोवीट का जो exposure का option है वो आ चुका है तो इसने यह चीज भी आपको दिखा दी आगे आप देख सकते हैं न्यूज दिखा रहा है तो बहुत सारी और चीजे हैं जैसे कि अभी मैं आपको एक और चीज बताता हूं तो दोस्तों नेक्स चीज है अगर आप इसमें कुछ टाइप करते हो लाइक मैंने टाइप करा है वाटसएप तो मैंने वाटस टाइप करा है तो वाटस से रिलेटेड जो भी चीजे हैं यह आपको सारी दिखा देगा जैसे लाइक देखो वाटसएप पोस्टेटर्स और आपके अगर मैसेज बॉक्स में कुछ वाटसएप से रिलेटेड है इन्दी सेम बे अगर आपके मेल में हैं सैटिंग्स में हैं ऐसे ही अगर आप कुछ और भी टाइप करोगे फेस्बुक लाइक उससे रिलेटेड भी जितने सारे जो अग यह आपको result दिखा देगा तो इसी सर्च बार में एक यह और चीज कर सकते हो इसी सर्च बार में आप कैजा इसको calculator भी यूज़ कर सकते हो आप बिना calculator खोले calculations कर सकते हो चलिये मैं आपको बताता हूं कैसे देखो 2 2 प्लस 2 तो यह आपको यहां पे रिजल्ट दिखा रहा है 57 57 इन्टू टू अब देख सकते हैं बेना कल्कुलेटर खोले आप इस सर्च बार से क्या कुछ कर सकते हैं सो हमारी अगली ट्रिक है अंडू से रिलेटिड आप अगर कुछ यहां पे गलर टाइप कर देते हैं लाइक जैसे मैं कुछ लिख रहा हूं सो मेरे को इसको अंडू करना है अगर आप इसको दबा के रखोगे यहां एक एक करके करोगे तो इससे टाइम लगेगा मैं आपको एक ऐसा फीचर बताता हूं कि उससे आप एक ही बार में यह जो पूरे टैक्स लिखा है इसे मिटा सकते हो कैसे आपको क्या करना है आपको अपने फोन को करना है शेक तो यहां पर आ जाएगा अंडू का उप्शन इसको अब प्रेस करोगे यह सारा का सारा टेक्स्ट चला गया यह था मेरा अंडू से रिलेटेड ट्रिक तो नेक्स फीचर है रिडू का अगर कुछ चीज को गलती से डिलीट कर देते हो तो उसको दुबारा से रिडू कैसे करोगे जैसे मैंने यहां पर टाइप करा हुआ है रिडू लेकिन मेरे से गलती से यह जो है डिलीट हो गया तो अब मैं दुबारा इसको लिखना चाहता मैंने यहां पर लिखा हुआ है आया मिन मीटिंग बट मैंने गलती से जो है इसे डिलीट कर दिया है लेकिन बिना टाइप करे में को इसे फिर से लिखना है तो यह कैसे आएगा दुबारा तो चली अब यह देखते हैं अगें थ्री फिंगर्स टैप जैसा कि आप देख पा रहे हैं दुबारा लिखने की कोई जरूरत नहीं आपको जस्ट जैस्टर करना है आपको त्री फिंगर्स से इसको तीन बार टैप करना है तो जो आपने गलती से डिलीट कर रहा था वो दुबारा जो है आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा यह थी मेरी undo and redo की trick चलिए next trick देखते हैं नेक्स ट्रिक भी जो है आपकी जो है आपके नोट से से रिलेटेड है चलिए देखते हैं आप अपने नोट्स को कैसे lock कर सकते हो तो अभी मैं आपको यह बताऊंगा अब मैं इसको क्या कर रहा हूं इस इन नोट्स को save कर रहा हू अब आप लोंग प्रेस करोगे इसको लोक नोट यहां पर कुछ पासवर्ड डालोगे 1234 1234 और यहां पर अगर इस टोगल को अन कर दोगे तो आपको अपना पासवर्ड डालेंगे जुरूरत नहीं यह जो आपका आपने जो सेट अप करा है लोक इस नोट पे वो जो है आपक अब इसको खूल जाएगा तो चलिए देखते हैं कैसे हिंट चलो कुछ भी लिख देते हैं अब यहां पर लोक का जो देख सकते हैं आइकन अब मैं दुबारा से खोलता हूं नोट को नोट अभी आप देख पा रहे हैं लोक लगा हुआ है अब मैं इसको खोलना है व्यू नोट अब आइधर आप टो एंटर यूर पास पासवर्ड और यूव तो यूट ट्राइए यूर फेस आईडी तो लेस्ट चेक विद फेस आईडी फस्ट जैसे कि यह खुल चुका है तो यह थी मेरी नोट से रिलेटेड एक ट्रिक तो नेक्स ट्रिक है आप बिना सैटिं में जाए अपनी जो फेस आईडी एक टाइम के लिए डियक्टिवेट कैसे कर सकते हैं अभी मैं नेक्स टिक आपको यह बताऊंगा जैसे कि कई बार जो क्या होता है कि अगर आपकी फेस आईडी एनेबल है काफी टाइम आपके दोस्त या आपके घर में बच्चे आपका फोन लेके आपके फेस के सामने कर देते हैं और वो जो है लोक स्क्रीन होती है आपके फोन की जो उसको एक्टिवेट कर लेते हैं उसको खोल लेते हैं तो आप इसको डियक्टिवेट कैसे कर सकते हैं डियक्टिवेट करने का तरीका है आप लॉंग प्रेस करोगे पावर बटन प्लस वोलिम अप बटन उसके बाद आपके पास यह उप्शन्स आ जाएंगे बाद में आप एमजनसी और यह कॉल कट कर देंगे एंड कॉल जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं यह सिर्फ ऑप्शन दे रहा है एंटर पास कोड ना कि फेस आईडी यह एप्लीकेबल है टच आईडी आईफोन के लिए भी इससे क्या होगा आपकी टच आईडी जो है एक सिर्फ एक टाइम के लिए जब तक आप इस फोन को अनलोक नह जो है वो डी एक्टिवेट हो जाएगी अभी जैसे मेरे को यहां पर पास कोड डालना पड़ेगा अपना तो फिर यह जो है लोक खुल पाएगा तो यह थी मेरी एक और इंट्रस्टिंग ट्रिक चलिए देखते हैं नेक्स ट्रिक क्या है सो मेरी अगली ट्रिक है फोटोस क हाइड कर सकते हो बट वो इतना सेक्योर नहीं होता बट फिर भी आप उनको अपने अल्बम से हाइड कर सकते हो कैसे चलिए बताता हूं आपको जाना है फोटोस में कोई भी फोटो सेलेक्ट करनी है लाइक मैंने यह फोटो सेलेक्ट कर ली ओके तो अभी मैं को इसको करना है, hide करने के लिए में एक को जाना पड़ेगा, share बटन पे, then hide, so अभी आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे वो फोटो आपको नहीं मिलेगी, but यह फोटो मिल सकती है, कैसे मिलेगी, so अगर आपको इस फोटो को recover करना है, तो आप वो कैसे गरोगे, आपको जाना है नीचे albums में, then आपको सबसे नीचे यह options दिखेगा, hidden का, अगर आप इसको खोलोगे, तो वो जो फोटो आपने hide करी थी, आपको यहाँ पे मिल जाएगी, so अब without any app लोग, आईफोन पे जो अपनी फोटो है, वो hide कर सकते हो, so यह था मेरा एक और interesting trick, तो चलिए देखते हैं, next trick क्या है, so मेरा next trick है, calculator से related, मैंने काफी बार notice कर रहा है, काफी अपने दोस्तों को भी देखा है, उनसे observe कर रहा है, कि क्या उनको इस trick का पता है, कि नहीं पता है, सो पहले मेरे को भी नहीं बता था, जैसे मान लो मैं calculator में कुछ calculation कर रहा हूँ, 903, मैंने यह गलर type कर दिया, बट मैं इसको digit by digit delete नहीं कर पाता, तो मेरे को क्या करना पड़ता है, मैं इसको clear करता हूँ, यह पूरा clear हो जाता है, सो इसको आप digit by digit iPhone में कैसे delete कर सकते हो, यह मैं आपको बताता हूँ, आपको क्या करना है, आपको slide करना है, आपको क्या करना है, आपको स्लाइड करना है, सो आइफोन जो है totally gesture based है, सो यह मैं को काफ़ी interesting लगा, सो चलिए देखते हैं अभी next हमारी trick क्या है, सो हमारी next जो trick है, वो reachability से related है, reachability से मतलब है कि अगर किसी के हाथ चोटे हैं, तो वो अपने एक हाथ से अपने iPhone को control नहीं कर पा रहा है, handle नहीं कर पा रहा है, यहाँ पे photos पे, camera पे जाने में उसे दिक्कत हो रही है, तो क्या कर सकते हूँ, आप यहाँ से swipe up करोगे, swipe down करना है ज़रा सा, तो आप यह देख पा रहे हूँ, so, reachability में आपको क्या करना होता है, आपको करना है अपने यहाँ से बिल्कुल जो नीचे home बटन होता है, वहाँ से swipe down, तो जैसा कि आप यह देख पा रहे हो, जो सारी applications है, वो नीचे आज आ जाती है, तो आप इनको जो है, access कर सकते हो, जैसे कि आप देख पा रहे है, सफारी भी आप access कर पा रहे है, जितनी देर आप इसको चलाओगे, active रहेगा, उतनी देर यह reachability वाला function है, active रहेगा, अगर आप इसको छोड़ देते हो, अभी आप इसको use कर रहे हो, तो यह चल रहा है, अगर आपने इसको छोड़ दिया, तो यह अपने आप ऊपर चला गया, तो यह था मेरा आज की वीडियो का last feature, यह था part 1, tips and tricks का, next part और भी इसके मैं बनाऊँगा, और भी इसमें आइफोन में काफी सारे features होते हैं, वो आपको मैं next videos में दिखाऊँगा, तो अगर आपको यह वीडियो सही लगी, कुछ tricks पता चले, जो आपको पहले नहीं पता थे, तो वीडियो को like करें, and channel को subscribe करें, so thank you for watching, मिलते हैं भी next video में,